नमस्कार दोस्तों मैं रिंक योगी स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगी एजूकेशन वर्ल्ड में दोस्तों आज मैं आपके सामने एक बड़ी संसोधित एक्सपेक्टेड कट आफ सेक्टन गेड के लेकर आया हूँ देखे दोस्तों जैसा कि मेरा अनभव है पिछले साल की कटाफ को देखते हुए और मेरी जो श्टुएंटों से बात हुई है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने एक टाफ तयार किया है आप किस पर क्या राया है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो देखिए दोस्तों चलते हैं कि किस परकार यह कटाफ रह सकती है चलिए आए देखते हैं देखिए दोस्तों यह कटाफ है आपके हिंदी की तो हिंदी की कटाफ दोस्तों कुछ इसकार रहने वाली है जनरल की कटॉप 380 के आसपास रहेगी दोस्तों क्योंकि पिछले बार भी जनरल कटॉप काफी गई थी लेकिन इस बार जो है जीके का पेपर काफी टब था तो उस साब से जनरल की कटॉप 380 के आसपास रहेगी OVC 370 रहेगी और SC की बात की जाए तो SC की कटॉप 365 के आसपास रहेगी और ST की 350 के आसपास दोस्तों इस प्रकार यह कटॉप रहने वाली है हिंदी की जो कटॉप है इस बार 380 के आसपास जनरल की रह सकती है Next देखते हैं दोस्तों English की कटॉप English की कटॉप में देखिए दोस्तों इस बार जो English की कटॉप है उसमें जनरल की जो कटॉप है वो दोस्तों 360 से 365 के बीच में रह सकती है अगर OBC की करें तो 350 से 365 के बीच में कटॉप रहेगी SC में 340 से 345 तक कटॉप जा सकती है और दोस्तों अगर ST की बात करें तो 325 से 330 के बीच में ये कटॉप रहेगी तो इस प्रकार ये English की कटॉप रहने वाली है आगे बात करते हैं SST की SST में इस्ट्रेंट काफी थे और SST का जो पेपर था वो भी इस बार इतना इजी नहीं था तो इस तरह से देखा जाए तो जनरल की कटॉप 345 से 350 के आसपास रहने के उम्मीद है अगर OBC की बात करें तो 335 से 340 के बीच में कटॉप रहेंगी SST की कटॉप 325 से 330 ले सकती है और SST की बात करें तो 310 से 350 के बीच की कटॉप रहेंगी दोस्तों देखें दोस्तों आप किस पर क्यार आया है मुझे कमेंट करके बताएं तो यह इस तरह आपकी SST की कटॉप रहेंगी आगर बात करते हैं मैथ की कटॉप के बारे में तो दोस्तों मैथ की कटॉप इस बार जनरल की 249 से 300 तक रहने की उम्मीदे हैं OBC की कटॉप 280 से 290 SC की 266 से 270 तता ST की 250 से 255 की कटॉप रहेगी चले दोस्तों आगर बात करते हैं संस्कत कटॉप की देखें संस्कत की जो कटॉप है वो इस बार काफी हाई जाने की उम्मीद है क्योंकि दोस्तों संस्कत का जो पेपर था काफी जी द्था लेकिन फ़र्श्ट पेपर की अगर बात करें तो फ़र्श्ट पेपर ने वही उस कटॉप को वही आसपाँच लाके रख दिया अगर संस्कत की पेपर की बात की जाए दोस्तों तो फर्स्ट पेपर में अधिकांस जो एवरेज है वो 50 से 55 के बीच का बैठता है और अगर सेकंड पेपर यहीं सब्जेक्ट की बात की जाए तो वहाँ पर लोग के अधिकांस तय 130 से 140 के बीच में मार्स आ रहे है अगर आप इन दोनों को ध्यान में रखें दोस्तों तो आपकी कटॉप कुछ इस प्रकार रहेगी जनर्ल कटॉप 385 से 390 के आसपास रहेगी जयान रखना दोस्तों 385 से कम किसी भी कंडिसर में एकटॉप नहीं जाएगी इस वार तो 370 से 390 के आसपास रहेगी औभी से की 378 से 382 के आसपास कटॉप रहेगी से कटॉप 365 से 368 रहे सकती है इसी के असपास रहेगी दोस्तों और ST के cutoff 355 से 360 के असपास रहेगी तो दोस्तों इस प्रकार रहेगी संसोधी cutoff तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये कमेंट वाला वीडियो पसंत आया तो कृप्या करके इस वीडियो को लाइक करें और सेयर करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद वस्तों फिर मिलेंगी एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद जय हिन जय भारत